Success Tree Himachal के इस बेहतरीन मंच पर दोस्तों आप सभी का बहुत स्वागत। और हर रोज की तरह मैं उम्मीद करता हूं आप सबकी तैयारियां बहुत ही अच्छी, शानदार और आपकी सेहत भी बहुत ही बढ़िया होगी, आपके परिवार की सेहत भी बहुत ही शानदार होगी। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। दोस्तों आज 9 जनवरी 2024 है और आपको पता है आज के दिन का इतिहास भी जो है बड़ा गहरा है, बड़ा सुनहरा है दोस्तों। लेकिन उससे पहले हम जो है बात करेंगे विवेकानंद जी के इस विचार की। लेकिन उससे पहले जो जो विद्यार्थी आ चुके हैं सभी को नमस्कार, जिसमें अभिषेक ठाकुर जी और रंजीता, देवाशीष, करिश्मा और भाई कई सारे विद्यार्थी हैं, काफी सारी बातचीत चल रही है, निशा डोगरा। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। तो भाई विवेकानंद जी ने कहा था दोस्तों, हर चीज जो है जो इजी है जब आप बिजी होते हैं, जब आप काम में मगन होते हैं। और हर चीज दोस्तों जो है, बट नथिंग is easy, कुछ भी आसान नहीं है जब आप लेजी होते हैं। तो अब आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको लेजी होना है या बिजी होना है। सारे विद्यार्थी बताएं, लेजी या बिजी। मुझे लगता है यहां पर सारे ही विद्यार्थी वो हैं जो कि अपने दोस्तों संकल्प को लेकर, अपने जो है फ्यूचर को लेकर, करियर को लेकर बहुत ही ज्यादा जो है वो सीरियस हैं, ऑप्टिमिस्टिक हैं और डेफिनेटली आपकी ये जो अप्रोच है आपको जिंदगी में आगे भी जरूर लेकर जाएगी। दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। तो आज जो है गांधी जी से जुड़ा एक बड़ा इतिहास है, क्योंकि दोस्तों गांधी जी हम देखते हैं भारत में जो है साउथ अफ्रीका के अपने एक लंबे संघर्ष के बाद जो है 9 जनवरी 1915 को है वो दोस्तों भारत पहुंचे थे और कांग्रेस पार्टी से जुड़े बड़े सारे लीडर्स कहा जाता है, जिनमें गोपाल कृष्ण गोखले जो है दोस्तों प्रमुख थे। बड़े लंबे समय से उनके साथ चिट्ठी का आहार विहार हो, हो रहा था, जिसके चलते जो है गांधी जी ने अब डिसाइड किया था कि भारत में आकर कांग्रेस पार्टी और भारत के स्वतंत्रता संग्राम को जो है उसके साथ जोड़ना है। तो इस दिन वो आए थे और इस वजह से जब दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी तो उन्होंने इस 9 जनवरी के दिन को जो है प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में जो है वो सेलिब्रेट करने का फैसला किया दोस्तों, ताकि भाई जो ऑलरेडी बड़े सारे प्रवासी अलग-अलग कंट्रीज में रह रहे हैं उनको जो है भारत में आने के लिए, भारत में इन्वेस्टमेंट के लिए प्रेरित किया जा सके, जिससे कि भारत की जो है विदेशी मुद्रा भंडार को, भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर को, भारत में जो है दोस्तों इसके अलावा जो है अपॉर्चुनिटीज को बढ़ावा दिया जा सके। तो ये याद रखें, गांधी जी 9 जनवरी 1915 को मुंबई में जो है वो आए थे दोस्तों। और ये जो जनवरी का महीना है, ये दो इंपॉर्टेंट चीजें गांधी जी से जुड़ी देखते हैं हम दोस्तों। इसके अलावा 30 जनवरी को गांधी जी की पुण्यतिथि भी है, क्योंकि इसी दिन न्यू दिल्ली में 1948 में जो है नथुराम गोडसे द्वारा इनकी हत्या जो है वो कर दी गई थी। लेकिन इसके अलावा भी मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता देता हूं जो कि दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि गांधी जी जिनका जन्म जो है भाई 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में जो है दोस्तों काठियावाड़ में हुआ। और अगर हम बात करें काठियावाड़ के पोरबंदर में जो है इनका जन्म हुआ था। फिर दोस्तों उसके बाद इनकी शादी हुई। दोस्तों इनकी जो शादी है पुतली बाई से हुई। फिर उसके बाद ये साउथ अफ्रीका पढ़, माफ कीजिए लंदन पढ़ने चले गए थे और लंदन से पढ़ने के बाद दोस्तों अपने प्रैक्टिस के सिलसिले में ये साउथ अफ्रीका गए और साउथ अफ्रीका से दोस्तों जो है 1893 में ये साउथ अफ्रीका गए और उसके बाद जो है एक दो बार भारत आए, लेकिन जो है पूरे परमानेंट स्तर पे जो है 1915 में ही ये भारत वापस आए। फिर यहाँ पर आकर जो है दोस्तों 1916 में इन्होंने कांग्रेस पार्टी जो है उसका पहली बार आधिकारिक तौर पे जो है एक सेशन अटेंड किया लखनऊ का। फिर उसके बाद 1917 की बात करें चंपारण मूवमेंट जो है इन्होंने दोस्तों वो लॉन्च किया। फिर 1918 में इन्होंने जो है खेड़ा मूवमेंट गुजरात में दोस्तों लॉन्च किया। गांव थे वहां पर किसानों के लिए जाके संघर्ष किया। फिर अहमदाबाद में जो दोस्तों वर्कर्स थे उनको हैजे का जो बोनस नहीं मिल रहा था वो दिलवाया। फिर उसके बाद अगर मैं जिक्र करूं 1917-18 के बाद 1920 में जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू की, 1930 में सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट शुरू की, 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू करी। तो दोस्तों एक लंबा जो संघर्ष था, एक जो लीडरलेस मूवमेंट्स भारत में चलती थी, उनको जो है लीडर के रूप में ये महात्मा गांधी जो है वो मिले थे। तो याद रखें आज का दिन कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं दोस्तों, हालांकि बहुत कुछ है इनके बारे में बताने के लिए, जैसे कि ये प्रश्न कभी-कभी आ जाते हैं। उनके जो सेक्रेटरी थे उनका नाम महादेव देसाई था, उनकी जो ऑटोबायोग्राफी थी उसका नाम जो है सत्य के साथ प्रयोग, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ है दोस्तों। इसके अलावा <coughs> उनके लिए महात्मा शब्द पहली बार रविंद्रनाथ टैगोर ने, फादर ऑफ द नेशन उनके लिए जो वर्ड है वो दोस्तों उनके लिए जो है वो सुभाष चंद्र बोस ने। इसके अलावा कई सारे जो अखबार भी उन्होंने लिखे थे, स्वराज जैसे कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस उन्होंने बनाई थी, जैसे ऑल इंडिया हरिजन ऑर्गेनाइजेशंस, कई सारे उन्होंने जो अवार्ड मिले थे वापस कर दिए थे, जैसे कि एनसीएम से पहले केसर हिंद, बहुत सारे नारे उनके द्वारा दिए गए थे, जैसे कि क्विट इंडिया मूवमेंट में डू और डाई का। तो बड़े प्रश्न हैं दोस्तों, बहुत बड़े व्यक्ति थे और इसीलिए हम इन्हें भारत का पितामह के तौर पे जो है वो याद जो है करते हैं। तो दोस्तों जो है ये था जो है आज का इंपॉर्टेंट डे। अब अब आज के न्यूज़पेपर की तरफ बढ़ेंगे। आज के जो आ, हमारे हिंदू ट्रिब्यून एक्सप्रेस में क्या क्या इंपॉर्टेंट जो है वो सुर्खियां हैं। तो यहाँ पर गांधी जी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले, बहुत ही बढ़िया देवाशीष। तो यहाँ पर जो है आ, जो है हम बात करेंगे हमारी पहली न्यूज़ की। लेकिन दोस्तों उस पहली न्यूज़ से पहले मैं आपको बता दूं, भारत में जब मैं बात करता हूं दोस्तों यूनियन लेजिस्लेचर की, यूनियन लेजिस्लेचर से मेरा भाव जो है दोस्तों केंद्र में जो हमारा जो संसद है और इसके अलावा हमारी जो स्टेट लेजिस्लेचर होती हैं दोस्तों, ये जो केंद्र और स्टेट लेजिस्लेचर, केंद्र सरकार का मतलब है यहाँ पर जब हम बात करते हैं दोस्तों लोकसभा की, राज्यसभा की, यहाँ पर हम बात करते हैं हमारी विधानसभा की, और कुछ कुछ राज्यों में हमारे यहाँ पर विधान परिषद भी है दोस्तों, जिसमें कि अगर मैं बात करूं यूपी है, जिसमें कि बात करूं बिहार है, एमपी दोस्तों जिसमें हम बात करें महाराष्ट्र है, जिसमें जो है कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है और तेलंगाना है। जिन बच्चों ने पहले पॉलिटी नहीं पढ़ी उनके लिए थोड़ा समझना मुश्किल होगा, लेकिन ध्यान से पढ़ेंगे तो समझ आ भी जाएगा। तो वैसे हमारे हर स्टेट में विधानसभा तो एग्जिस्ट करती ही करती है। दोस्तों ये सब कुछ मैं आपको क्यों बता रहा हूं, वो इसलिए बता रहा हूं क्योंकि दोस्तों जब भी भारत में प्रधानमंत्री का इलेक्शन है, जैसे इस साल है, तो इसका मतलब लोकसभा का इलेक्शन होता है, और जब भी किसी स्टेट में मुख्यमंत्री का इलेक्शन है तो विधानसभा का इलेक्शन है। जैसे हमारे यहाँ भी आखिर में हमने देखा था दोस्तों, पिछले साल हुआ था ये इलेक्शन। जैसे हिमाचल में विधानसभा की स्ट्रेंथ कितनी है, 68 है। तो भाई आमतौर पे दोस्तों जो भी 50% से ज्यादा सीटें जीतता है वही उस स्टेट में जो है वो सरकार बनाता है। अब यहां पर मैं जो इंपॉर्टेंट चीज आपको बताना चाहूंगा जो कि आज की न्यूज से जुड़ी हुई है दोस्तों, वो ये है कि भाई हम ऐसा बोलते जरूर हैं कि प्रधानमंत्री के लिए लोकसभा का इलेक्शन होता है, मुख्यमंत्री के लिए लोक विधानसभा का इलेक्शन होता है, लेकिन जो प्रधानमंत्री है वो दोस्तों लोकसभा से भी चुना जा सकता है, उसे किसी राज्यसभा के मेंबर से भी चुना जा सकता है। और हम किसी ऐसे व्यक्ति को जो कि दोस्तों लोकसभा या राज्यसभा की मेंबर बनने के लायक हो, उसके पैरामीटर्स को मैच करता हो, ऐसे किसी व्यक्ति को भी प्रधानमंत्री बनाया जा सकता है। लेकिन उसके लिए कंडीशन होती है कि उसको छह महीने के अंदर अंदर जो है दोस्तों दोनों में से एक हाउस का मेंबर बनना जरूरी है, चाहे वो लोकसभा का बने चाहे वो राज्यसभा का बने। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं राजीव गांधी का जिक्र करता हूं। 1984 में जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने, ना ही वो लोकसभा के मेंबर थे ना ही वो राज्यसभा के मेंबर थे, तो बाद में वो इलेक्शन जीत कर आए तो परमानेंट तौर पे प्रधानमंत्री बने। ऐसा ही सेम स्थिति दोस्तों मुख्यमंत्री की है। तो मुख्यमंत्री विधानसभा से, विधानसभा के इलेक्शन से बनता जरूर है, लेकिन अगर उस राज्य में विधान परिषद है, जैसे हमारे हिमाचल में तो नहीं है, तो दोस्तों अगर किसी स्टेट में है तो उसका मेंबर भी सीएम बन सकता है, और अगर वो विधानसभा या विधान परिषद किसी का भी मेंबर नहीं है तो ऐसे व्यक्ति को भी बनाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों उस बंदे को छह महीने के अंदर अंदर विधानसभा या अगर उस राज्य में विधान परिषद है तो उसका मेंबर बनना जरूरी है। और दोस्तों ये बिल्कुल सेम टू सेम प्रोसीजर होता है कैबिनेट मिनिस्टर के लिए भी। कैबिनेट मिनिस्टर भी केंद्र सरकार में अगर मैं बात करूं तो कैबिनेट मिनिस्टर लोकसभा का मेंबर हो या राज्यसभा का मेंबर हो, अगर नहीं है तो छह महीने के अंदर अंदर बनने के बाद कैबिनेट मिनिस्टर आपको दोनों में से एक हाउस का मेंबर बनना है। वैसे ही किसी भी राज्य सरकार में भी अगर आप कैबिनेट मिनिस्टर बनेंगे तो आपको विधानसभा विधान परिषद के मेंबर नहीं है तो छह महीने के अंदर अंदर बनना होगा। ये सारी जानकारी मैं आपको क्यों दे रहा हूं दोस्तों, ये सारी जानकारी इसलिए दे रहा हूं, रिसेंटली ही राजस्थान में एक ऐसी घटना हुई जिसको जो है लेकर काफी चर्चा थी और दोस्तों कल जो है इसमें काफी हैरानीजनक कुछ नतीजे आए। अब नतीजे क्या थे दोस्तों, राजस्थान में जहां पर 200 विधानसभा की सीट्स हैं वहां पर इलेक्शन सिर्फ 199 सीट्स पर हुआ और यहां पर आप सभी को पता है बीजेपी ने <coughs> जो है अपनी सरकार बना ली है। बीजेपी के जो मुख्यमंत्री हैं भजन लाल शर्मा जो हैं वो मुख्यमंत्री बन भी चुके हैं। दोस्तों यहां पर एक सीट पे जहां पर इलेक्शन नहीं हुआ था तो वहां पर <coughs> जो है बाद में चुनाव हुआ और यहां पर अशोक गहलोत एलिगेशन लगा रहे थे बीजेपी पर कि दोस्तों इन्होंने बीजेपी ने क्या किया, एक जो है अपने कैंडिडेट को जिसको कि जो है भाई अभी वो विधानसभा का मेंबर भी नहीं था उसको जो है भाई इन्होंने कैबिनेट मिनिस्टर बना दिया था। उस व्यक्ति का जो नाम है दोस्तों वो था आ, दोस्तों सुरिंदर पाल सिंह। यहां पर अगर हम बात करें आ, हाँ जी, तो ये उनका तस्वीर है, सुरिंदर पाल सिंह इनका नाम था और इनको मिनिस्टर बना दिया गया। और दोस्तों इनको जो है मिनिस्ट्री कौन सी दी गई, यहां पर शायद लिखा भी हो, हाँ जी, he was given the portfolio of agriculture marketing. और दोस्तों एग्रीकल्चर मार्केटिंग के इनको जो है वो मिनिस्ट्री भी दे दी गई थी। अब ये जो सुरेंद्र पाल सिंह एमएलए तो थे नहीं, अब दोस्तों अब इनको छह महीने के अंदर अंदर इलेक्शन लड़ना था। अब जो है अब ये जो एक सीट बची हुई थी इसके ऊपर, अब ये जो सीट कौन सी थी मैं बता दूं दोस्तों, ये जो विधानसभा की सीट थी उसका नाम था यहां पर जो है दोस्तों जो है करणपुर, राजस्थान में करणपुर ये सीट थी। और ये जो करणपुर है यहां पर विधानसभा का इलेक्शन हुआ और दोस्तों अब मंत्री लड़ रहा है, हालांकि अभी वो मेंबर नहीं बना है विधानसभा का, लेकिन मंत्री बन चुका है, कंडीशन है छह महीने में बनना पड़ेगा। तो दोस्तों ये मंत्री साहब सुरेंद्र पाल सिंह लड़े इलेक्शन यहां पर, क्योंकि ये सीट पे इलेक्शन नहीं हुआ था, और इनके खिलाफ इलेक्शन लड़ा रुपिंदर सिंह कुन्नर ने, जो राजस्थान में कांग्रेस की तरफ से इलेक्शन लड़े। और दोस्तों वैसे बड़ा कम होता है कि भाई जो जीती हुई पार्टी है कोई बाय इलेक्शन को हार जाए, लेकिन दोस्तों इसमें जो है ये रिकॉर्ड तोड़ वोटें आई रुपिंदर सिंह कुन्नर को, और लगभग 11,000 वोटों से बीजेपी के इस मंत्री को उन्होंने हरा दिया। तो यहां पर आप सोच रहे होंगे कि सर अब वो मंत्री एमएलए के तौर पे अब इलेक्शन हार ही गया है, तो क्या अब वो मंत्री पद पर जो है वो बना रहेगा? तो दोस्तों ये तो डिपेंड करता है बीजेपी के ऊपर कि वो उसे मंत्री बनाना चाहती है कि नहीं, लेकिन ये जो मंत्री पद पर सिर्फ छह महीने तक ही रह सकता है। तो दोस्तों अगर छह महीने से ज्यादा आपको इसको रखना है तो डेफिनेटली इसको कहीं और से जितवाना होगा, किसी और विधानसभा से, किसी और जो है एमएलए का रिजाइन करा के किसी सीट को खाली करवाना होगा, नहीं तो छह महीने बाद सुरेंद्र पाल सिंह को रिजाइन देना पड़ेगा। तो ये बाई इलेक्शन हुआ था और करणपुर में जो है भाई नव जो है जो कभी गवर्नमेंट बनी थी, न्यू गवर्नमेंट, उसी पार्टी का ये एमएलए है जो हार गया। तो I hope so आपको जो समझाने की कोशिश की है आपको डेफिनेटली है वो समझ आ गया होगा। समझ आया तो एक बार मुझे जो है येलो कलर का दोस्तों थम्स अप है करके जरूर भेज दें। यहां पर जो है हाँ जी बिल्कुल जी बिल्कुल इनका जो है पिता का जो है निधन हो गया था जिसकी वजह से चुनाव रद्द हो गए थे। हाँ जी हाँ जी, तो भाई देवाशीष ये रह सकते हैं अगर बीजेपी चाहे तो, ठीक है, अगर वो चाहे तो रह सकते हैं और अगर वो नहीं चाहेगी तो वो नहीं रहेंगे, ठीक है। तो वो छह महीने का प्रोसीजर तो है ही है, ठीक है। फिर दोस्तों आज का जो दूसरी जो न्यूज है वो न्यूज जुड़ी हुई है हमारे जो है दोस्तों हमारे अरेबियन सी से। New steps up Arabian Sea patrol adds up more warship. दोस्तों इस न्यूज को समझने से पहले आपको अरब सागर समझना पड़ेगा। दोस्तों ये भारत का जो है कोस्टल स्टेट्स हैं, आपको पता है। और दोस्तों भारत के कोस्टल स्टेट्स यहां पर हम देखते हैं दोस्तों गुजरात है, फिर यहां पर महाराष्ट्र है, फिर दोस्तों गोवा है, फिर जो है कर्नाटका है, फिर जो है केरला है। और इन पांचों राज्यों के पास दोस्तों और ये जो है अरेबियन सी है दोस्तों, जो कि भारत को, इंडियन सब कॉन्टिनेंट को अरब कंट्री से जोड़ता है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें यहां पर तमिलनाडु, फिर दोस्तों आंध्र प्रदेश, फिर उड़ीसा और फिर वेस्ट बंगाल। तो ये दोस्तों सारे के सारे जो कंट्रीज हैं, ये स्टेट्स हैं बे ऑफ बंगाल के साथ हैं दोस्तों जुड़े हुए हैं। और बे ऑफ बंगाल जो है और हमारे जो है साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज से भारत को जोड़ता है। और नीचे हमारा इंडियन ओशन है। दोस्तों भारत का एक बहुत बड़ा जो व्यापार है वो अरेबियन सी से होता हुआ यूरोप और अरब कंट्रीज के साथ है वो होता है। और रिसेंटली ही आपको याद होगा कि भाई ये जो हमास जो दोस्तों ये जो ग्रुप था, इन्होंने जो है रिसेंटली ही भारत पर जो है भारत के कुछ शिप्स के ऊपर हमला किया था, जिसको लेकर जो है अब भारत जो है दोस्तों काफी सचेत है। और अब भारत ने अपने पांच और ज्यादा वॉरशिप, ये दोस्तों समंदरी जहाज हैं, वो अरेबियन सी में सेटअप कर दिए हैं, ताकि दोस्तों यहां पर जो भी हमारा व्यापार हो रहा है, किसी भी तरह का हो, तेल का हो या कोई और सामान का हो, उनको पूरी तरह से सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड की जा सके, क्योंकि सिक्योरिटी नहीं होगी तो दोस्तों हमारे शिप्स के ऊपर हमला हो सकता है और ये हमला किसी भी जो भी पायरेट्स हैं, चाहे दोस्तों कोई टेररिस्ट हैं, उनके द्वारा होगा तो डेफिनेटली करोड़ों अरबों का हमें नुकसान हो सकता है। जिसके कारण जो है अभी जो मैंने बात की है कि कई सारे नए वॉरशिप जो हैं वो यहां पर लगा दिए गए हैं। टेन शिप्स अब यहां पर दोस्तों वो वॉच कर रहे हैं ताकि किसी भी तरह की कोई जो दुर्घटना है यहां पर जो है वो ना हो सके। इससे पहले हमने देखा है कि थर्ड वीक ऑफ दिसंबर में ये जो घटनाएं हुई थी उसको लेकर ये सारे जो डिसीजन है दोस्तों ये लिए गए हैं। साथ ही साथ आपको भविष्य में एग्जाम में पूछा जा सकता है कोस्टल स्टेट्स के बारे में, आपको पता हो टोटल नौ है, पांच अरेबियन सी की तरफ हैं और चार जो हैं वो दोस्तों बे ऑफ बंगाल की तरफ हैं। फिर अगली जो न्यूज है वो मालदीव से जुड़ी हुई है और ये मालदीव की जो न्यूज है कल भी हम पढ़ ही चुके हैं दोस्तों ऑलरेडी। और ये जो मुइजू, मोहम्मद मुइजू जिनकी आप तस्वीरें देख रहे हैं, भाई भारत के साथ अपनी जो है जितना भी अब इनकी बेइज्जती हो सकती थी वो हुई और अब ये जो है अभी दोस्तों कल जो है ये पहुंच गए चाइना और चाइना वालों के साथ जो है ये गले मिल रहे हैं, कई सारे एग्रीमेंट भी किए हैं। दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं चाइना जो है भाई ये ऐसे कंट्रीज को जो स्ट्रेटेजिकल बड़े इंपॉर्टेंट रहते हैं, दोस्ती तो जरूर करता है लेकिन दोस्तों उनको जो है वो लूट लेता है, खा जाता है, उनको गुलाम बना लेता है। अब मैं क्यों बोल रहा हूं खा जाता है, लूट लेता है दोस्तों, क्योंकि ऐसा ही हमने देखा श्रीलंका के साथ, ऐसा ही हमने पाकिस्तान के साथ, कई कंट्रीज के साथ, जिनको जो है भाई बिना किसी शर्त के बहुत लो रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर लोन दे देता है और इतना बड़ा लोन दे देता है जिसको वो चुका ही नहीं पाते और उसके बाद जो है दोस्तों मन मर्जी से जो है भाई उस कंट्री की एक्सप्लॉयटेशन करता है। श्रीलंका के केस में हमने ऐसा देखने को हमें मिला। तो अब जो है ऐसा कहा गया था जब ये मोहम्मद मुइजू बना था कि इसकी सरकार बनाने में चाइना के पैसे का एक बहुत बड़ा जो है वो रोल था। और दोस्तों फिलहाल जो है आपको पता है कि भाई भारत में तो बहुत बड़े स्तर पर बायकॉट मालदीव्स का जो है दोस्तों ट्रेंड लगा ही हुआ है और ऐसा कहा गया था कि भाई जहां पर भारत में जो है टूरिज्म बहुत बड़े स्तर पर जो है पहुंच चुका था, अब दोस्तों वो उसका लगभग लगभग 80% जो टूरिज्म है दोस्तों आने वाले दिनों में हमें घटा हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा मैं आपको जो बेसिक चीजें आपको मैंने बता ही दी थी, मालदीव्स की कैपिटल है माले है, प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइजू है। दोस्तों इवन आपको जान के बड़ी हैरानी होगी कि ये सारी घटना चक्कर को लेकर जो है उनकी जो फॉर्मर जो प्रेसिडेंट है भाई, former president, former vice president, उन्होंने तो ये तक कह, कह डाला कि भाई अब जो है इस सारी घटना को लेकर मोहम्मद मुइजू को नरेंद्र मोदी से सीधे सीधे तौर पे माफी भी मांगनी चाहिए, क्योंकि अगर ये नहीं होता तो उसका आने वाले दिनों में टूरिज्म सेक्टर पर मालदीव्स में बहुत बड़ा और नेगेटिव असर पड़ेगा। और क्योंकि दोस्तों उन्होंने पपेट ऑफ इजराइल लिखा था इनके एक मिनिस्टर ने, अब इजराइल भी सीधे सीधे तौर पे दोस्तों वो इस मैदान में उतरा आया है। उन्होंने अपने नागरिकों को मालदीव्स ना जाने की सलाह दी है और लक्षद्वीप को प्रमोट करने का का जो है आह्वान किया है कि वहां ज्यादा से ज्यादा जो लोग जाएं और वहां के टूरिज्म को जो है वो एक्सप्लोर करें। मैं तो देख रहा हूं रिसेंटली ही बड़े सारे दोस्तों जो इन्फ्लुएंसर हैं यूट्यूब के ऊपर आप देखते होंगे जो घूमते रहते हैं, उसके लिए उनको पैसा भी मिलता है। तो अब जो है पिछले चार पांच दिनों में <laughs> उन्होंने दोस्तों मालदीव्स की बजाय यहाँ के बीचेस को एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया है और दोस्तों उनकी रील्स के व्यूज भी बड़े अच्छे आ रहे हैं क्योंकि ट्रेंड में है जो चीज डेफिनेटली हर लोग जो है उसे वो देखना चाहते हैं जी। फिर उसके बाद जो है अगली जो न्यूज़ है दोस्तों वो न्यूज़ जो है वो है हमारी बिल्किस बानो की। अब ये जो बिल्किस बानो है भाई ये एक औरत है और इसका केस क्या है उससे पहले ये जो न्यूज़ में बता दूं क्या है। सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों ये जो रिलीज किए गए थे ग्यारह कन्विक्ट्स जो हैं भाई उनको जो है उनका जो उनकी जो आज़ादी थी उनको दोबारा से जो है गिरफ्तार करने के आदेश दे दिए हैं in the Bilkis Bano case. अब ये जो बिल्किस बानो केस है क्या, इसको थोड़ा समझिए ध्यान से। बिल्किस बानो केस से पहले यहां पर कुछ लिख भी रहे हैं, हाँ जी बहुत बढ़िया। तो बिल्किस बानो केस क्या था दोस्तों, 2002 में जब गुजरात में दंगे हुए थे और दोस्तों ये जो गुजरात के दंगे थे जिन्हें हिंदू मुस्लिम दंगे भी बोलते हैं, और ये जो दंगे हुए तो दोस्तों उसमें ये एक मुस्लिम महिला थी जिसके साथ बलात्कार हुआ था। और दोस्तों ये जो है बलात्कार जो है बड़ा ही खतरनाक, मतलब वैसे बलात्कार अपने आप में ही दोस्तों बड़ा बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, लेकिन दोस्तों ये जो औरत थी उस समय पर जो है ये प्रेग्नेंट थी, इसके बच्चे की भी डेथ हो गई थी और जो है मानसिक तौर पे भी ये काफी ज्यादा एक्सप्लॉइट हो गई थी। तो दोस्तों अब वो जो केस है उस केस में जितने भी आरोपी थे जिन्होंने इस बिल्किस बानो का जो है वो रेप किया था उन सभी को बाद में सजा हुई और सजा दोस्तों जो है दे दी गई थी। लेकिन 2000 जो है 22 में दोस्तों क्या हुआ, अगस्त 2022 में कि जो गुजरात की सरकार है दोस्तों, गुजरात की सरकार ने जो है इन सभी ग्यारह कैदियों को उनके अच्छे बर्ताव के चलते जो वो अपना आ, सजा के दौरान दिखा रहे हैं, इन सभी को रिहा कर दिया था। और दोस्तों अब जो है इस केस, इस रिहाई के जो है अगेंस्ट बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स ने सुप्रीम कोर्ट कोर्ट में एक याचिका दायर की थी। सबसे पहली कि दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट के किसी भी फैसले को ऐसे कोई भी सरकार जो है पलट कर किसी की सजा माफ नहीं कर सकती है। तो दोस्तों एक तो ये याचिका थी और दूसरा इनके खिलाफ जो है भाई दोबारा से कठोर जो है वो सजा देने की जो है अपील की गई थी। तो ये पूरा का पूरा दोस्तों जो है केस दोबारा से खुला और लगभग लगभग छह सात महीने के बाद अब जो है सुप्रीम कोर्ट, दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की बेंच, और ये जो बेंच है मैं बता दूं सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच है लीड कर रही थी बीवी नगरत्ना। और आपको मैं पहले भी इनका नाम बता चुका हूं दोस्तों, बीवी नगरत्ना सुप्रीम कोर्ट की एक जज हैं और 2027 में ये भारत की पहली वुमेन सीजीआई जो है वो बनने वाली हैं। ये याद रखें, 2027 में ये पहली वुमेन सीजीआई बनेंगी। तो दोस्तों अब जो है उस जो है बेंच ने जो है ये कहा है कि ये पूरी तरह से गैर कानूनी था। दोस्तों इसको लेकर जो है आज बीवी नगरत्ना का हिंदू में एक पूरा आर्टिकल भी आया है जिसमें वो बोल रहे हैं कि जो आर्टिकल 142 है दोस्तों, जिसको आधार लेकर जो है ये इनकी सजा माफ की गई थी। दोस्तों इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि कुछ खास लोगों को जो है रिहा कर दिया जाए। इसके ऊपर पूरा आर्टिकल है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं। तो दोस्तों अब जो है इनको दोबारा से जो है बड़ी जल्दी से जो है ये दोस्तों जो है आदेश दे दिए गए हैं कि इनको सजा में लिया जाए और इनकी जो उम्र कैद की सजा थी उनको पूरी उम्र भर जो है वो सजा में रखा जाए। तो इसको लेकर जो है बिल्किस बानो ने भी काफी खुशी जताई है और उन्होंने जो है न्याय के ऊपर जो है वो दोस्तों जो अपना विश्वास था वो और ज्यादा उन्होंने दृढ़ बताया है। तो बिल्किस बानो केस और ये 2022 के बाद जो है दोबारा से इस केस को जो है वो पिटीशन किया गया था, जिसके बाद कल जो है सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में कल इसका फैसला जो है वो किया है। तो ये याद रखें, और विपक्ष के कई सारे जो लीडर्स थे उनके द्वारा ये याचिका है वो दायर की गई थी। फिर उसके बाद की जो न्यूज है दोस्तों वो न्यूज जो है गुजरात से है। गुजरात का एक शहर है जिसका नाम है गिफ्ट। भाई आपको सीधा सीधा प्रश्न ये भी आ सकता है कि दोस्तों गिफ्ट का फुल फॉर्म क्या है। गिफ्ट का फुल फॉर्म है Gujarat infrastructure finance tech city. मैं रिपीट कर दूं, Gujarat infrastructure finance tech city. दोस्तों ये नरेंद्र मोदी जी जब मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो दुनिया की जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनीज के दोस्तों हेडक्वार्टर अगर वो गुजरात में बनाना चाहते हैं तो सिर्फ एमएनसी कंपनीज और भारतीय कंपनीज के हेडक्वार्टर से भरा एक बड़ा ही हाई टेक सिटी जो है इसका निर्माण किया गया था। और आज चर्चा में क्यों है, क्योंकि दोस्तों यहां पर 10वीं गुजरात ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट है वो होने वाली है और ये दोस्तों जो है 10 तारीख से 12 तारीख तक होगी, जिसमें देश दुनिया के बड़े सारे जो व्यापारी हैं, खासतौर पे जो भारत के प्रवासी भारतीय हैं, गुजरात के प्रवासी भारतीय हैं, उनको यहां पर इन्विटेशन दिया गया, जहां पर policy maker, diplomats, top industries सब आएंगे और गुजरात में जो है भविष्य में इन्वेस्टमेंट ज्यादा की जाए उसको लेकर यहां चर्चा की जाएगी। खास बात यह है कि दोस्तों यहां पर जो है मुख्य मेहमान के तौर पे चेक रिपब्लिक के जो प्रधानमंत्री हैं, जिनका नाम जो है पेट्री फियाला, यहां पर मैं लिख भी देता हूं, पेट्री फियाला जो है वो यहां पर मुख्य मेहमान के तौर पे आने वाले हैं। ये ऐसा बड़ा कम देखने को मिलता है किसी राज्य की जो है ग्लोबल समिट हो या वाइब्रेंट समिट हो और वहां पर किसी देश का प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति वो आकर मुख्य मेहमान हो। यहां पर मैं सभी विद्यार्थियों से पूछना चाहूंगा कि इस साल गणतंत्र दिवस पर भारत के मुख्य अतिथि के तौर पे कौन आ रहा है, जल्दी से आप बताएं। और गुजरात में तो वाइब्रेंट समिट में पीटर फियाला जो है वो आ रहे हैं जी। और हाँ जी बिल्कुल, कंट्री मैंने भाई लिख दिया है, इनका है सजेक रिपब्लिक, सजेक रिपब्लिक कंट्री है और उसके जो है ये प्रधानमंत्री हैं दोस्तों, ये मुख्य मेहमान के तौर पे आएंगे। इसके अलावा मैं ऑलरेडी आपको बता ही चुका था कि दोस्तों बांग्लादेश में जो है भाई एक औपचारिकता औपचारिकता थी इलेक्शन, और पांचवी बार जो है दोस्तों वो प्रधानमंत्री शेख हसीना बन गई हैं। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, ये शेख हसीना है और ऊपर दोस्तों ये जो तस्वीर है ये इनके पिता की है जिनका नाम मुजीबर रहमान है, जिनको कि बांग्लादेश के फादर भी कहा जाता है, उनका पितामह भी कहा जाता है। तो दोस्तों इनकी जो पार्टी है अवामी लीग, अवामी लीग ने जो है दोस्तों जो जो है ये इलेक्शन बड़ी ईजिली जीत लिया, क्योंकि जो है अवामी लीग के विपक्ष की जो पार्टी थी बांग्लादेश नेशनल लीग, तो दोस्तों बांग्लादेश नेशनल लीग ने इस इलेक्शन को बाइकआउट किया था, क्योंकि उनका ऐसा एलिगेशन था कि इलेक्शन कमीशन के जरिए काफी सारी धांधलियां जो हैं वो शेख हसीना करने वाली है। फिलहाल दोस्तों इन्होंने कल, क्योंकि जैसे ही इन्होंने इलेक्शन जीता तो ढाका में भारतीय जो हाई कमिश्नर थे वो इनको जाकर बधाई देकर आए और यहां पर इन्होंने ये भी कहा कि भारत के साथ भारत बांग्लादेश के जो रिलेशन है बहुत अच्छे हैं, बहुत गहरे हैं और भविष्य में भी ये जो रिलेशंस हैं वो गहरे ही रहेंगे। बच्चों को मैं एक और चीज बता दूं, यहां पर अंडरलाइन में शब्द कर रहा हूं हाई कमिश्नर। बच्चों आप ना हमारे जो कंट्रीज में अलग अलग रिप्रेजेंटेटिव हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कहीं पर हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को एम्बेसडर बोलते हैं और कहीं पर हम अपने जो है रिप्रेजेंटेटिव्स को हाई कमिश्नर बोलते हैं। दोस्तों इसका मतलब क्या है? इसका मतलब एक ही है, दोनों ही हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं। लेकिन याद रखें दोस्तों जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं, कॉमनवेल्थ कंट्रीज मतलब जो कि ब्रिटेन के ऊपर जिन्होंने कब्जा किया हो, जो उनके गुलाम रहे हों, उन सारे कंट्रीज में उन, उन जिन्हें हम कॉमनवेल्थ बोलते हैं, वहां पर हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को हाई कमिश्नर बोलते हैं। और बाकी कंट्रीज में जैसे मान लीजिए अमेरिका है, जैसे मान लीजिए दोस्तों फ्रांस है, वहां पर हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को एम्बेसडर बोलते हैं। तो पोजीशन वही है, सिर्फ नाम का जो है वो फर्क है। तो ये आपको याद रखना है। और भारत पे जो है वो राष्ट्रपति आएंगे फ्रांस के गणतंत्र दिवस पर, जिनका नाम एमिनुअल मैक्रोन है। नाम किसी बच्चे ने नहीं लिखा, लेकिन चलिए कोई बात नहीं। और यहाँ पर अरुण शर्मा जो हैं भाई वो प्यार भेज रहे हैं शिमला से। और अरुण शर्मा जी आज तो यार शिमला से क्या ही प्यार लें, आज तो यहीं पर बहुत ठंड जो है जमी हुई है, <laughs> बहुत ही ज़्यादा ठंड है आज तो। यहाँ पर भी धुंध कम है, ठंड बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ा सारा टेम्परेचर। लेकिन चलिए आपने लिखा है, आपको बहुत बहुत जो है जो है दोस्तों शुक्रिया। और वहाँ पर हाँ जी जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं वहाँ पर हाई कमिश्नर होता है। बहुत बढ़िया देवाशीष। चलिए दोस्तों यहाँ पर जो है चलते हैं अगली न्यूज़ पर, और अगली न्यूज़ जो है एक यूएस की खबर को लेकर है, जिन्होंने दोस्तों चाइना और पाकिस्तान जैसे कंट्रीज को countries of particular concern religious freedom के मामले में जो है ये जो है टैग दिया है पर्टिकुलर कंसर्न का कि भाई यहां पर जो है धार्मिक जो फ्रीडम है दोस्तों वो कुछ धर्मों को दी जाती है और बाकियों का साथ है वो हीन भावना से देखा जाता है। लेकिन ये आप पढ़ सकते हैं, लेकिन हमारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट सीधे सीधे तौर पे नहीं दिखाई दे रहा। हालांकि अलाइड जैसे एग्जाम में आपको ये जरूर काम आओगा जहां पर आपको दोस्तों सब्जेक्टिव लिखना है। इसके अलावा रशिया ने दोस्तों कल जो है हाइपरसोनिक मिसाइल्स जो है दागी हैं यूक्रेन पर। अब आप बच्चे सोच रहे होंगे कि सर हाइपरसोनिक मिसाइल होती क्या है। दोस्तों ये वो वेपन है जहां पर हम देखते हैं कि ये जो है स्पीड, जो साउंड ऑफ स्पीड है दोस्तों defined as between five and twenty five times the speed of sound. तो आप ये ले लीजिए कि भाई जो साउंड की गति है उससे जो है लगभग पांच गुना से ज्यादा लेकर पच्चीस गुना तक अलग अलग हथियार की अलग अलग स्पीड हो सकती है। पांच गुना से लेकर पच्चीस गुना ज्यादातर स्पीड ऑफ साउंड से जो है ये वेपन है दोस्तों वार कर सकता है। और जिसको हम अगर किलोमीटर पर सेकंड में देखें तो दोस्तों वो जो है लगभग लगभग one point six to eight kilometre per second. आप सोच के देखिए, कल्पना कीजिए एक सेकंड में आठ किलोमीटर, तो इतनी दूर तक ये वार करती है। तो दोस्तों यहां पर जो है आप खास खास देख रहे हैं कि जो जापान के फॉरेन मिनिस्टर हैं यो, योको कामिकावा, ये भी कल यूक्रेन के दौरे पे आए हुए थे। लेकिन जो है भाई फिलहाल ये जो युद्ध जो दो हज़ार जो है बाईस की शुरुआत में शुरू हुआ था अभी तक है थमने का नाम ही नहीं ले रहा। तो हाइपरसोनिक मिसाइल है, आपको जरूर पता होनी चाहिए। तो ये होती क्या है, कभी-कभी सीधा-सीधा इसके बारे में प्रश्न आ जाया करता है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा पहला जो सेक्शन है न्यूज़पेपर सेक्शन है ये समाप्त हो रहा है। आई होप सो सारा सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अभी हम उसके बाद जो है अब आगे बढ़ेंगे और उसके बाद जो है अगर हम बात करें तो भाई सबसे पहले जो है वो हमारे जनवरी के इंपॉर्टेंट डेज हैं। यहाँ पर वैभव जो है कुछ लिख रहे हैं, भाई उन्होंने हटा भी दिया है। और दो हज़ार तेईस की भी एक वीडियो बना दो। बिल्कुल जी अरुण जी, ये भी वीडियो बनाएंगे। वैभव आप बड़े शरारती हो यार, कल मैं आपका देख रहा था किस कहीं पर आप बड़ा एक स्टूडेंट के साथ उसको चेहरे की बात कर रहे थे, चेहरा दिखा दो मुझे, चेहरा दिखा दो, ठीक है। ऐसी चीजें यहां पर मत किया करो मेरे भाई, तो पढ़ा करो, पढ़ना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऐसी चीजें करने, जब नौकरी लग गई सीधा शादी का ही प्रपोज कर लेना जिसको करना है, ठीक है। यहां पर ऐसी चीजें अच्छी नहीं लगती, ठीक है। तो यहां पर जो है जनवरी के इंपॉर्टेंट डेज और जनवरी के इंपॉर्टेंट डेज की बात करें दोस्तों, पहले चार तारीख को हम हर रोज पढ़ ही चुके हैं। वैभव शर्मा जो है चार तारीख को है वर्ल्ड ब्राइल डे, और ये जो ब्राइल है दोस्तों एक स्क्रिप्ट है जो कि अंधे लोगों को जो है समझ आ सके उसके लिए बनाई है। फिर नौ तारीख को आपको बता ही चुका हूं एनआरआई डे है आज।
फिर 10 तारीख कल को हिंदी दिवस होगा, वर्ल्ड हिंदी दिवस। फिर 12 तारीख को नेशनल यूथ डे, विवेकानंद जी का जन्मदिन होता है, युवा दिवस। यहां पर बच्चे याद रखें 12 अगस्त को इंटरनेशनल यूथ डे होता है। फिर 15 तारीख को है दोस्तों नेशनल आर्मी डे है, और ये के एम करियप्पा साहब जो हैं ये भारत के दोस्तों आर्मी के जनरल बने थे। 23 तारीख को सुभाष चंद्र जी का जन्मदिन, और हम जो है पराक्रम दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। 25 तारीख को वोटर्स डे भी है और टूरिज्म डे भी है। 26 को रिपब्लिक डे भी है और custom duty day, custom duty जो कि दोस्तों इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर जो है इंपोज होती है वो भी है। इसके अलावा जो है अगर हम बात करें भाई 28 तारीख को लाला लाजपत राय जी का बर्थ एनिवर्सरी होती है और 30 तारीख को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि होती है। 1948 में जो है इनकी हत्या कर दी गई थी। और गिरिराज के दोस्तों नए गिरिराज के ये 15 क्वेश्चन, इनको भी ध्यान से देखें। अर्जुन अवार्ड और रितु नेगी जो कि हमारी कबड्डी टीम की कप्तान है भारत की, रितु नेगी सिरमौर से बिलोंग करती है। दोस्तों हिमाचल द्वारा प्रदेश में एकीकृत एवं समग्र कृषि गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए हिम उन्नति योजना की शुरुआत की गई। 1650 में कुल्लू रियासत का के जो राजा थे जिनका नाम जगत सिंह था, तो दोस्तों उन्होंने जो अपनी कैपिटल थी नगर से सुल्तानपुर जो है ट्रांसफर कर ली थी। फिर इसके अलावा जब कांग्रेस पार्टी जो है बनी थी उस समय पर भारत के वायसराय डफरिन थे। जर्मनी से आए मोरावियन मिशन के हाइड दंपति ने सर्वप्रथम 1861 में प्राइमरी पाठशाला himachalpradesh के दोस्तों लाहौल स्पीति में जो है स्थापित की थी। फिर एल्ब और राइन नदी का जो जल है वो दोस्तों उत्तरी सागर में जो है गिरता है। फिर नीति सार पुस्तक के जो लेखक है वो कामंदक थे। बक्सर की लड़ाई के बाद इलाहाबाद की संधि हुई थी। सिक्किम भारत का पूर्ण राज्य 1975 75 में बना। 20वें एशियाई खेल जो हैं ये जापान में होंगे। और राजस्थान में दोस्तों एक जसनाथी सिद्ध जो है संप्रदाय है जहां पर पुरुषों द्वारा अग्नि नृत्य जो है वो किया जाता है। अग्नि नृत्य, अग्नि नृत्य तो यहां भी करते हैं वैभव शर्मा जैसे स्टूडेंट्स। अग्नि नृत्य आग लगी रहती है उनमें भी, है ना, और जो है भाई वो आग जो है सही दिशा में लेकर जाएं, ठीक है, और जो है वो पढ़ाई की तरफ लेकर जाएं ताकि जो है जिंदगी में कुछ बन सकें। और उसके बाद दोस्तों जो है फिर तो ऑब्वियसली बात है हमें सब कुछ वो कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि टाइम के साथ सब कुछ अच्छा लगता है, लेकिन बिना टाइम के करेंगे तो सब कुछ वो बेकार लगता है। तो जो है बढ़ते हैं आगे की तरफ, और जो है ये जो रिवीजन टाइम है तो पहले कल के जो है दोस्तों पढ़ेंगे, कल के जो क्वेश्चंस करेंगे, और यहां पर बहुत बढ़िया। और हाँ जी <laughs> चलिए फिर वैभव गुस्सा भी ना मान जाए, ठीक है, हर बच्चा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये रोमन क्या लिख रहे हैं, है ना, तो इसके बाद शुरू करते हैं कल की रिवीजन, ठीक है। तो पहला प्रश्न ध्यान से पढ़ें, जल्दी से बताएं उत्तर। केंद्र सरकार ने पृथ्वी विज्ञान के लिए कितना पैसा एलोकेट किया है? तीन हजार, चार हजार, पांच हजार या छह हजार करोड़? जल्दी से उत्तर देना है आपको। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है पांच हजार करोड़, चार हजार सात सौ सत्तानवे करोड़। और ये जो स्कीम है दोस्तों, ताकि भारत में environment, oceans, cryosphere, solid aspect सभी के ऊपर जो है अपनी ऑब्जर्वेशन, रिसर्च है वो चलती जा सके। फिर किस राज्य में कपड़ डांगडा शॉल और लांजिया शौरा पेंटिंग के लिए जीआई टैग मिला है? बंगाल, उड़ीसा, असम या बिहार? जल्दी से उत्तर दें इसका। कई बच्चों ने सही उत्तर दिया है। सही उत्तर है दोस्तों उड़ीसा। और उड़ीसा में रिसेंटली सात जीआई टैग मिले, सारे के सारे याद रखें। कपड़ा गंडा, लांजिया, कोरतपुर, सिमलीपाल, नयागढ़ उड़ीसा और धेनकानाल। फिर तीसरा प्रश्न, रश्मि शुक्ला किस जो भारतीय राज्य में डीजीपी के पद पर गई हैं? और पहली बार है दोस्तों कि उस राज्य में वुमेन डायरेक्टर जनरल बनी। राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र या गोवा? जल्दी से उत्तर दें इसका। इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है Maharashtra is the correct answer of this question. ये जो है रश्मि शुक्ला जी को आप देख सकते हैं। फिर अगला प्रश्न, चर्चा की गई परियोजना वीर गाथा तीन किसने शुरू की? Defence ministry, education, home ministry, A and B. दोस्तों इन सभी पर बच्चों को पढ़ाया जाएगा, फिर एग्जाम लिया जाएगा और जो है जो बच्चे सर्वप्रथम आएंगे उनको जो है दोस्तों जो है अवार्ड्स भी दिए जाएंगे। तो सही उत्तर है डी, डिफेंस और एजुकेशन दोनों मिनिस्ट्री जो मिलकर हमारे स्कूलिंग में जो बच्चों को जो है इसमें हिस्सा लेने के लिए वो प्रेरित करेंगी। फिर इसके बाद दोस्तों ये जो कॉलेज फांग थानसी ये जो मिशन है ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर हायर स्टडीज के लिए बेटर किया जा सके, फांग थानसी कहां पर लॉन्च हुआ है? त्रिपुरा, उड़ीसा, मणिपुर या मिजोरम? जल्दी से। बहुत बढ़िया, इसका जो सही उत्तर है दोस्तों मणिपुर है। मणिपुर जो की कैपिटल है इंफॉल। फिर अगला जो प्रश्न है वो है, बताएं रिसेंटली इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का सीईओ कौन बना है? सेंथिल पांडियन, स्मिता सारंगी, विकास शील या रघुराम अय्यर? जल्दी से। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है रघुराम अय्यर है जी। तो इसके साथ कल के क्लास की जो रिवीजन है खत्म हुई। अब आज के जो है करंट अफेयर हम पढ़ेंगे, आज के एमसीक्यूज देखेंगे। तो आज का पहला प्रश्न आपके संग ये रहा दोस्तों, श्री सिंधु मुखोपाध्याय जिनको रिसेंटली ही 2023 का कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार, दोस्तों ये लिटरेचर में मिलता है प्राइज, प्राइज कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। और दोस्तों ये किस भाषा से जुड़े हुए हैं? हाँ जी, शीर्षेंदु मुखोपाध्याय, जिन्होंने हाल में ही कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है, वो किस भाषा के विपुल लेखक थे? वैसे आपको ये प्रश्न पूछा हुआ है, लेकिन ये प्रश्न उस टाइम पीरियड में पूछा था कि कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार के विजेता कौन है, तो वो शीर्षेंदु मुखोपाध्याय हैं और ये किस भाषा से जुड़े हुए हैं, इसका उत्तर आपको देना है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो बी है, Bengal is the correct answer. ये आप जो है उनकी तस्वीर भी देख सकते हैं। फिर उसके बाद अगला जो प्रश्न है वो है म्यांमार के साथ भारत की सीमा के बारे में समाचार में जो दोस्तों एक वर्ड आया रिसेंटली एफएमआर। एफएमआर का मतलब क्या है, फुल फॉर्म क्या है? Financial market reform, free medical resource, foreign ministry relation या फ्री मूवमेंट रिजाइम। हाँ जी, आपको एक बार बताया भी था, न्यूज़पेपर की सुर्खियां रही थी पिछले हफ्ते ये, जिसको दोस्तों जिसको रिसेंटली ही प्रतिबंध कर दिया गया था, जिसको लेकर कई सारे लोकल्स ने इस पर आपत्ति भी जाहिर की थी। लेकिन होम अफेयर मिनिस्ट्री ने दोस्तों ये जो फ्री मूवमेंट रिजाइम है, जहां पर म्यांमार के साथ मिजोरम, मणिपुर में बहुत सारे लोग जो है अपने भेड़ बकरियों के लिए या फिर शादी ब्याह के लिए इधर उधर चले जाया करते थे, अब उस पर पूरी तरह से जो है रोक है लगा दी गई है हमारी होम अफेयर मिनिस्ट्री द्वारा। एफएमआर फ्री मूवमेंट रिजाइम जो इसके लिए शब्द यूज किया जाता है। तीसरा प्रश्न, जनवरी में इनमें से किस देश को जनवरी में शुरू होने वाली दो साल की अवधि के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, बच्चों को पता होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जहां पर दोस्तों दो साल के लिए नॉन परमानेंट मेंबर्स चुन लिए जाते हैं, कि अस्थायी सदस्यों के रूप में किसे चुना गया है? तो ये आपको पांच पांच कंट्रीज के ऑप्शंस हैं, Algeria, Guyana, Korea, Sierra Leone और स्लोवेनिया। दोस्तों ये पांच पांच ऑप्शंस हैं कंट्रीज के, और बच्चे कंफ्यूज ना हो, मैं जल्दी से आंसर दे ही देता हूं। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है A, Algeria, Guyana, Korea, Sierra Leone और स्लोवेनिया। यहां पर जो है भाई अगर मैं बात करूं भाई जो हमारी ये जो सुरक्षा काउंसिल है तो इसमें जो है दोस्तों पांच परमानेंट मेंबर्स हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं। पांच को चुन लिया गया है और दोस्तों पांच और चुन लिए जाएंगे। और जो है भारत भी काफी बार इसके नॉन परमानेंट मेंबर्स में जगह बना चुका है और हमारी दोस्तों काफी सालों से हम यहां पर परमानेंट मेंबर होने के लिए जो है वो कोशिशें भी कर रहे हैं। इनके पांच जो परमानेंट मेंबर्स हैं उनमें दोस्तों यूएसए है, उनमें जो है यूके है, यूके है, इनमें चाइना है दोस्तों, और रशिया है, और जो है इसके अलावा जो है जापान, जो है इटली, माफ कीजिए जर्मनी है। फिर अगला प्रश्न, शेख हसीना जो है पांचवी बार किस देश की प्रधानमंत्री चुनी गई? यहां पर लगभग पचास से ज्यादा बच्चे बैठे हुए हैं, सभी बच्चों का उत्तर आना चाहिए ना, इतना आसान प्रश्न है ये तो आप सारे बता ही सकते हैं। अंकिता वर्मा जी बहुत ही बढ़िया, और इसका जो है दोस्तों सही जो उत्तर है वो बांग्लादेश है। बांग्लादेश की कैपिटल जो है वो ढाका है। बांग्लादेश की पार्लियामेंट का नाम जो है जातीय पार्लियामेंट है, जातीय पार्लियामेंट इसे बोलते हैं, ढाका कैपिटल है। और दोस्तों यहाँ की जो करेंसी है उसे हम टका बोलते हैं। और इनकी जो पार्टी है अवामी लीग, जो कि लगातार जो है अभी चौथी बार जो है दोस्तों सत्ता में आई है। फिर हाल में ही बिम्स्टेक के जो है सेक्रेटरी जनरल के तौर पे किन्हें चुना गया? इंद्रमानी पांडे, राजीव शाह, रश्मि शुक्ला या विकासशील। दोस्तों बिमस्टेक, बिमस्टेक का फुल फॉर्म है, ये बे ऑफ बंगाल से जुड़े हुए सारे कंट्री हैं। Bay of Bengal initiative for multi sectoral, multi sectoral and technical cooperation. तो दोस्तों ये जो है इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। अगर आप नहीं भी लिखा गया कोई बात नहीं, लेकिन थोड़ा ध्यान में रख लें, ये लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके जो नए डायरेक्टर जनरल बने हैं, इंडियन ऑफिसर जो है दोस्तों, उनका जो नाम है वो है इंद्रामणि पांडे। और अगर मैं बिमस्टेक के बारे में बात करूं, ऑलरेडी इसके टोटल सात मेंबर हैं, Nepal, Bhutan, Bangladesh, India, Thailand, Myanmar, Sri Lanka. इसका पर्पज है दोस्तों कि बंगाल, बे ऑफ बंगाल के पास जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट को और इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट किया जा सके, ताकि एक दूसरे कंट्री को बेनिफिट्स मिल सके। और इसका फुल फॉर्म भी है, ये भी इसको आप साथ साथ है आपको याद जो है वो रखना है। फिर दोस्तों ये एक अवार्ड है गोल्डन ग्लोब अवार्ड, और मैं बता दूं ये जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड है ये जो है सिनेमा के लिए, फिल्म्स के लिए और टेलीविजन के लिए, सभी के लिए दिए जाते हैं। और ये जो अवार्ड है दोस्तों यूएसए में जो है ये अवार्ड फंक्शन होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ऑस्कर जितना ही इंपॉर्टेंट है। इक्यासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड में बेस्ट डायरेक्टर जो है वो किसको मिला है दोस्तों? ये Cillian Murphy, Christopher Nolan, Paul Giamatti या कायरन कुल्किन। आपको बता दूं आज से कुछ पांच छह महीने पहले ही मूवी आई थी एक ओप्पेनहाइमर। और दोस्तों ये जो मूवी थी ओप्पेनहाइमर जो है ये उस साइंटिस्ट के ऊपर थी जिस साइंटिस्ट ने एटॉमिक बम की खोज की थी। और दोस्तों इसी के ऊपर ये जो मूवी आई थी, इसी के जो डायरेक्टर हैं जिनका नाम है क्रिस्टोफर नोलान, उनको जो है बेस्ट डायरेक्टर के तौर पे चुना गया है। नाम याद रखें क्रिस्टोफर नोलान, और जो है ओप्पेनहाइमर मूवी इन्होंने जो है वो डायरेक्ट की थी। फिर अगला प्रश्न जो है वो है Adi Kekar and Wancho wooden craft, ये दोस्तों किस राज्य से जुड़े हुए हैं जिनको रिसेंटली ही जीआई टैग मिला है? सिक्किम, मणिपुर, नागालैंड या अरुणाचल। इस राज्य के रिसेंटली तीन प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है, उनमें से दो ये हैं आदि केकर एंड वेंचू वुडन। तो आपको इसका सही उत्तर देना है और इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो डी है, अरुणाचल। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं आदि किकर और दोस्तों वेंचू वुडन के अलावा हैंडमेड कारपेट, ये तीन जो है अरुणाचल प्रदेश के रिसेंटली इनको ज्योग्राफिकल इंडिकेटर मिला है। कल हमने पढ़ा था उड़ीसा के साथ प्रोडक्ट थे जिनको जीआई का टैग जो है वो मिला था। फिर उसके बाद अगला प्रश्न है इंटरनेशनल पर्पल फेस्टिवल 2024 कहां पर शुरू हुआ है? पंजाब, केरला, गोवा या उत्तराखंड। दोस्तों ऐसे साथ ही साथ बता दूं एक और फेस्टिवल है दोस्तों हर साल भारत में होता है, दूध सागर, ये मेला है हर साल और ये दूध सागर मेला हर साल है वेस्ट बंगाल में है आयोजित किया जाता है। लेकिन ये पर्पल फेस्टिवल है हर साल दोस्तों जनवरी के महीने में गोवा में इसका आयोजन किया जाता है और इस बार भी गोवा 2024 यहां पर इसका आयोजन है वो किया गया। और आज का आखिरी प्रश्न है दसवीं शताब्दी की एक इंस्क्रिप्शन है जिसका नाम है दोस्तों कादम्ब, कादम्ब इंस्क्रिप्शन, कादम्ब शिलालेख, इसकी खोज जो है रिसेंटली कहां पर की गई है? कर्नाटका, केरला, गोवा या तमिलनाडु। एक नया जो है इंस्क्रिप्शन है इसको लेकर जो है वो रिसर्च हुई और ये फाइंड आउट हुई।
और इसका जो सही जो उत्तर है दोस्तों वो है सी गोवा। ये इस शिलालेख से दोस्तों जुड़ी हुई एक पत्थर है जो कि अभी तक जो है इसको समझा नहीं जा सका, इसे डी कोड नहीं किया जा सका। और ये दोस्तों गोवा में जो है रिसेंटली ये मिली है और जो है रिटर्न इन कन्नड़ संस्कृत भाषा में लिखा हुआ है, लेकिन पूरी तरह से इसको अभी तक नहीं समझा जा सका। तो दोस्तों यही थे आज का जो सेशन। आई होप सो आज का पूरा का पूरा सेशन आपको अच्छा लगा होगा। सेशन अच्छा लगे तो सेशन को शेयर लाइक जरूर कर दें। फिर भी आपकी कोई त्रुटि हो, कोई कोई मिस्टेक हो दोस्तों, या कोई भी कोई आपकी क्वेरी हो, जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में बता दिया करें और सेशन को शेयर लाइक जरूर कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.